हेलो स्टुडेंट्स इस वीडियो में सॉल प्रती कोशन नमर 58 को दे लेंथ अब रेक्टेंगल इस ट्वाइस इस ब्रेट एंड इस एरिया इस 288 cm2 हैं फाइंट्स डीमेंट्स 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 काफी सींपल कोश्शन है क्या अब निखेंगेंगें 288 लेंथ इंटू x तो यह हो गया 2x square equal to 288 x square equal to 2 इधर आके divide हो जाएगा तो यह हो जाएगा 144 तो x square equal to 12 का square तो x equal to plus minus 12 तो हम यहाँ पर negative minus 12 को ignore कर देंगे तो बच जाएगा सिर्फ x equal to 12 plus minus क्यों आए कभी भी एक तरफ से square हटा कि अगर हम दूसरे side root लेते हैं तो हमेंसा दो value आएगा plus minus में ठीक है अब plus को रखना है कि minus को रखना है वो हम question के according decide करते हैं कि plus value को रखना है कि minus को की दोनों को रखना है तो यहाँ पर जो x है वो एक length को या breadth को side को represent कर रहा है तो negative value को हम ignore कर देंगे तो x का value हो गया 12 यानि breadth जो था वो हो गया 12 cm और जो length है वो हो गया 2x यानि 24 cm बस यह define करना है इस question में find the dimension of the rectangle तो यह आ गया dimension